शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ, जहां केदारनाथ उपचुनाव में अब महज चार दिन बचे हैं, लेकिन congress और बीजेपी में आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला लगातार जारी है। बता दें कि जहां congress पार्टी बीजेपी और उत्तराखंड सरकार पर सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग करने के आरोप लगा रही है, तो वहीं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने इस पर पलटवार करते हुए कहा कि congress केदारनाथ उपचुनाव में हार मान चुकी है, इसलिए बौखलाकर इस तरह के झूठे आरोप लगा रही है और एक झूठ का पुलिंदा जनता के सामने रख रही है। जनता पूरे तरीके से बीजेपी को केदारनाथ में मजबूत करने जा रही है, क्योंकि जनता ने 2013 की आपदा भी देखी है और इस बार भी आपदा देखी है, जबकि दोनों में काफी अंतर है। प्रदेश की जनता डबल इंजन के काम से खुश है।
देखिए, congress मान चुकी है कि वो चुनाव हार गए हैं, इसलिए वो पहले से ही अपना चेहरा सेव कर रहे हैं और इसलिए उन्होंने पहले से ही कहना शुरू कर दिया है, क्योंकि उनको उनकी हार सुनिश्चित है, क्योंकि बाबा केदार धाम हमारे प्रधानमंत्री जी की अगाध आस्था और श्रद्धा का केंद्र है। वहाँ का नवनिर्माण, वहाँ का पुनर्निर्माण उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद हुआ है। लोगों ने 2013 की आपदा को भी देखा और इस बार की आपदा को भी देखा, दोनों में बड़ा अंतर दिखाई दिया। और जिस प्रकार से साढ़े सात सौ करोड़ की भी ज़्यादा योजनाएं आज वहाँ पर स्वीकृत हुई हैं, धरातल पर उतरनी है वो सारी, तो वहाँ के लोग देख रहे हैं कि अनवरत रूप से विकास आगे बढ़ रहा है। उस विकास को और तेज गति देने के लिए वहाँ पर प्रचंड बहुमत से भारतीय जनता पार्टी का कमल खिलेगा, एक तरफा जीत होगी और ऐतिहासिक जीत होगी।
तो ये केदारनाथ उपचुनाव के रण में आरोप प्रत्यारोप के नए रंग देखने को मिल रहे हैं। ऊखीमठ में पूर्व मंत्री हरक सिंह रावत ने बीजेपी पर सरकारी मशीनरी के इस्तेमाल का आरोप लगाया है। न्यूज स्टेट से खास बातचीत में और क्या कुछ उन्होंने बोला है, सुनाते हैं आपको।
मैं इस समय ऊखीमठ में हूँ और चूंकि चुनाव केदारनाथ का चुनाव हो रहा है और 20 तारीख को यहाँ पर मतदान होना है और पूर्व मंत्री हरक सिंह रावत जी मेरे साथ हैं और इस समय वो कन्वेसिंग में यहाँ पर लगातार पिछले कई दिनों से बने हुए हैं। उनके कई बयान भी चर्चाओं में रहे हैं और उन्हीं से बात करते हैं कि किस तरह की चुनाव प्रचार की स्थिति है यहाँ। क्या अभी तक आपको कुछ हरक सिंह जी कुछ तो ना कुछ तो इनपुट मिल ही गया होगा जो सॉलिड होगा बिल्कुल, तो उससे आपको क्या लग रहा है, क्या चुनाव किस तरफ जा रहा है?
देखिए, अगर आप ओवरऑल अगर केदारनाथ विधानसभा में जो आम जनता की भावना है वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है। सामान्यतः उपचुनाव में जो सत्ताधारी पार्टी होती है और उन्हीं के विधायक की मृत्यु के बाद सामान्यतः उनके पक्ष में होता है, लेकिन ये इस समय बहुत सारे कारण हैं उस पर मैं चाहे केदारनाथ मंदिर के मुद्दा हो, यात्रा का मुद्दा हो, अग्निवीर का मुद्दा हो, भर्ती घोटाला हो, अंकिता भंडारी की हत्या का मामला हो, तमाम ऐसे मुद्दे हैं कि कहीं ना कहीं आज पूरी केदारनाथ विधानसभा में बद्रीनाथ विधानसभा की तरह कहीं ना कहीं भाजपा के खिलाफ माहौल है।
लेकिन क्योंकि बद्रीनाथ हारने के बाद, मंगलोर हारने के बाद, कहीं ना कहीं भाजपा पूरी ताकत, पूरी जो सरकारी मशीनरी है, अगर उसका दुरुपयोग करती है, धन बल के बलबूते पे चुनाव अगर जीतने की कोशिश करती है, तो मैं नहीं कह सकता, नहीं तो आम जन भाजपा के खिलाफ है। इस समय सबसे ज़्यादा मजबूत जो इलाका है वो जो केदारनाथ यात्रा वाला रूट है, वो सबसे ज़्यादा congress का मजबूत है। और वैसे तो ओवरऑल अगर आप देखा जाए तो क्योंकि दूसरा जो क्षेत्र है तला नागपुर का, वो क्योंकि वो हमारे मनोज रावत का खुद गृह क्षेत्र है, कल मैं उस क्षेत्र में होके आया हूँ, तो वहाँ तो ठीक है। पहले कुछ थोड़ा बहुत नाराज़गी थी लोगों में, मैं उसका कारण नहीं जानता हूँ, लेकिन अब धीरे धीरे लोग लोगों में एक माहौल धीरे धीरे बन रहा है। और मैं सोचता हूँ जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आ रहा है वैसे वैसे congress गांव में भी दिख रही है और सड़कों में भी दिख रही है। देखिए, तीन साल आठ साल हो गए सरकार को, भाजपा की सरकार को, आठ साल में कोई उपलब्धि नहीं है। अब जैसे मैं जा रहा हूँ लोगों के बीच में तो मैं कह रहा हूँ भाई मैंने जिला बनाया, मैंने केदारनाथ की या आपदा में, इसी ऊखीमठ की आपदा में बारह में मैं एक एक घर गया था, यहाँ यहाँ हॉस्पिटल है, यहाँ मैं फिसल गया था, लोगों के घर में गया हूँ, लोगों की मदद करी, लोगों सुख दुख के साथ खड़े रहे हैं। यहाँ एक एक व्यक्ति, तो एक भावनात्मक रिश्ता है ना हमारा।
भाजपा वाले कह रहे हैं कि हरक सिंह रावत जी ना सही, उनकी पुत्रवधू तो हमारे साथ है।
देखिए, अब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अनुकृति का अपना एक अलग से वो है, लेकिन यहाँ जो लोग जो लोगों के से लगाव है, कोई गांव शायद ऐसा नहीं होगा जहाँ दस बीस लोग या तो मेरे पढ़ाए विद्यार्थी या या मेरे साथ के लोग ना हो, टीचर हैं, कर्मचारी हैं, तो एक लगाव है व्यक्तिगत रूप से। मैंने
पूरा भरोसा है आपको जीत का?
नहीं, आ, मैं कह रहा हूँ कि आ, कोई अगर सरकारी मशीनरी का और उसका दुरुपयोग नहीं हुआ, मशीनों में छेड़छाड़ या जिस तरह अब हरियाणा में हुआ भाई, अब उसके बाद तो कुछ भी कुछ नहीं कह सकते। माहौल यहाँ भाजपा के खिलाफ है।
तो केदारनाथ में उपचुनाव होने वाले सिर्फ चार दिन बाकी है और ऐसे में बीजेपी और congress दोनों ही अपनी अपनी जीत का दावा करती हुई नजर आ रही है। और चलिए ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता अजीत राठी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अजीत, महज सिर्फ चार दिन ही बचे हैं और ऐसे में अब तो तैयारियां हैं, अब तो प्रचार प्रसार जो है वो अपने अंतिम पड़ाव में है, लेकिन अभी भी बीजेपी और congress जो है वो एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप करने से पीछे नहीं हट रही और अपनी अपनी जीत की दावेदारी भी है।
बिल्कुल, देखिए आपने सही कहा कि दोनों ही दलों के आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है और सबसे खास बात यह है कि अगले दो दिनों में यानी 18 तारीख के 18 तारीख की शाम को 5 बजे चुनाव प्रचार बंद हो जाएगा। उससे पहले दोनों दलों ने पूरी ताकत झोंक दी है। आज मुख्यमंत्री ताबड़तोड़ तीन से चार सभाएं यहां पर कर रहे हैं। एक त्रिजुगी नारायण में इस समय चल रही है, उसके बाद चोपता में होगी, उसके बाद चंदन नगर में होगी। इसी तरह से पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत का कोई प्लान नहीं था आने का। उन्होंने चार दिन पहले News State से बातचीत में कहा था कि वो अब आखिरी के दिन जाएंगे, चार पांच दिन गुजार कर वहां पर आ गए हैं। लेकिन कल अचानक पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत भीरी एक जगह है जो अगस्त मुनि के पास है, वहां पहुंच जाते हैं और इसके साथ ही congress के वो तमाम नेता जो अभी तक यहाँ नहीं आए थे, सबको बोल दिया गया है कि सब जाइए और चुनाव क्षेत्र में काम करिए प्रत्याशी के लिए।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी की जो जन विरोधी नीतियां हैं उन सब लोगों को बताइए, केदारनाथ यात्रा के बारे में बताइए, मंदिर में सोने की चोरी के बारे में बताइए, दिल्ली में जो केदारनाथ बन रहा है उसके बारे में बताइए। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी ने भी बहुत जबरदस्त रणनीति बनाई है <clears throat> और उन्होंने भी अपने नेताओं की फौज को यहाँ उतार दिया। प्रदेश अध्यक्ष यही हैं, प्रदेश महामंत्री संगठन यही हैं, कई मंत्री यही हैं, त्रिवेंद्र सिंह रावत पूर्व मुख्यमंत्री वो भी यहीं पर डटे हुए हैं। मुख्यमंत्री आज लगातार सभाएं कर ही रहे हैं। तो भाजपा ने भी पूरे जोर शोर से उनके आरोपों को खारिज करने की एक रणनीति बहुत ठोस तरीके से बना दी है। उनका भाजपा वाले खुद ही कह रहे हैं कि केदारनाथ धाम जैसा कोई मंदिर दिल्ली में नहीं बन रहा है, यात्रा पिछले वर्षों से अच्छी हुई है और ऐसे तमाम जो सवाल विरोध विरोधी दल की तरफ से खड़े हो रहे हैं उनका जवाब भारतीय जनता पार्टी बहुत धारदार तरीके से दे रही है।
हम्म।
एक त्रिभुवन चौहान हैं, वो निर्दलीय हैं, लेकिन वो मुकाबले को त्रिकोणीय बनाने की एक कोशिश जरूर कर रहे हैं।
हम्म।
जिस क्षेत्र से वो आते हैं उसी क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी शैला रानी रावत भी आती है और अगर वो वहां बहुत बढ़त बनाते हैं तो भाजपा को थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है।
हम्म।
यहाँ मैं एक चीज आपको और बता दूं कि जहां से विधानसभा शुरू होती है सिल्ली और अगस्त मुनि से और त्रिजुगी नारायण तक आप चले जाइए, वोटर ऑन कैमरा कुछ बोलने को तैयार नहीं है।
हम्म।
जब ऑफ कैमरा होता है तो वो खूब वोकल हो रहा है और ऑन कैमरा आते हुए साइलेंट हो जा रहा है और ज़्यादातर लोग साइलेंट है। ये साइलेंट वोटर बहुत बड़ी संख्या में है। ये साइलेंट वोटर किस तरफ जाने वाला है, ये साइलेंट वोटर किसका मुकद्दर लिखने वाला है, किसी को कोई खबर नहीं है। जी
बिल्कुल, लेकिन देखिए आरोप यहां पर दोनों ही पार्टियों की ओर से अपने अपने स्तर पर लगाए जा रहे हैं, लेकिन एक तरफ जहां बीजेपी पर सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया जा रहा है, तो वहीं बीजेपी भी, चाहे वो भ्रष्टाचार के मुद्दे को लेकर हो और congress की तमाम अलग अलग, जहां तक कि हमने लोकसभा चुनाव में संविधान को लेकर अलग अलग दावे देखे थे, उसे भी लेकर बीजेपी यहां उपचुनाव में नजर आ रही है।
देखिए, साढ़े सात साल से तकरीबन यहाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, तो जितने करप्शन के जितने भी जिस तरह के भी मुद्दे हैं वो सब सरकार के खिलाफ जाएंगे।
बिल्कुल।
क्योंकि सत्ता पक्ष तो आ, सत्ता में है और जो विपक्ष है वो लगातार विपक्ष में बैठा है, उसे भी साढ़े सात साल में एक बार भी सत्ता नसीब नहीं हुई।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा केंद्र में भी दस साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, एंटी इनकम्बेंसी भी एक कोई चीज़ होती है। केदारनाथ क्षेत्र में यात्रा को लेकर लोगों में रोष है कि आपदा के बाद जब इकतीस जुलाई को आपदा आई तो उसके बाद लोगों को समय से मुआवजा नहीं मिला।
बिल्कुल। हम्म।
हालांकि उसके बाद में मुख्यमंत्री के निर्देश पर तेजी के साथ मुआवजे को बांटा गया, लोगों को ज़मीनें दी गई, लोगों का मुआवजा मिला, जो घर टूट गए थे उनके घर बनवाए गए, मतलब तेज़ी से काम हुआ। लेकिन पिन पॉइंटली सड़कों का काम अभी बाकी है, बहुत सारी चीज़ें अभी बाकी है। लेकिन अब चूंकि चुनाव तो चुनाव ही होता है, राजनीतिक दल बिल्कुल पूरी तरह से यहाँ डट गए हैं, सारे छत्रप दोनों दलों के यहाँ पर आ गए हैं और बाकी लोग भी यहाँ पर आ रहे हैं।
बिल्कुल
जी
बिल्कुल, चूंकि देखिए और ये जो मुद्दे हैं वो जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं। चूंकि अगर बद्रीनाथ के उपचुनाव को लेकर हम देखें तो यहाँ पर जोशीमठ में जो पिछले साल हमने देखा था कि जो दरारें पैदा हुई थी और उसके कारण जिन बड़ी संख्या में लोगों को वहां से पलायन करना पड़ा था, वो एक सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पर सरकार के खिलाफ कहीं ना कहीं भूमिका में जरूर नजर आ रहा था। लेकिन यहाँ पर अगर केदारनाथ की बात कर लेते हैं, हालांकि यहाँ पर बीजेपी को भी लेकर कहीं ना कहीं कुछ उनके फेवर में भी चीजें नजर आ रही है, लेकिन दूसरी तरफ विपक्षी पार्टी की बात करें तो लंबी चौड़ी एक यहां पर लिस्ट भी है जिसे लेकर जनता के बीच में congress भी अपने तरीके से उतर रही है।
आ, बिल्कुल, देखिए चूंकि चुनाव प्रचार अंतिम चरण में है, एक दो दिन बचे हैं और इस दौरान आरोप प्रत्यारोप का जो सिलसिला है वो तेजी के साथ बढ़ेगा।
हम्म।
चुनाव प्रचार का जो जोर है, जो उसका वेव है, वो बहुत तेजी से बढ़ेगी। इसके अलावा जो भी हथकंडे राजनीतिक दल अपना सकते हैं अगले दो दिन में अपनाए जाने हैं और फिर जब चुनाव प्रचार खत्म हो जाएगा उसके बाद डोर टू डोर कैंपेन का जो एक डिप्लोमेसी, एक स्ट्रेटेजी, रणनीति जो राजनीतिक दलों ने बनाई है उस पर काम होगा। लेकिन फिलहाल मैं इतना जरूर कह सकता हूं, यहाँ चूंकि तीन दिन से हम लोग लोगों से बात कर रहे हैं, घूम फिर रहे हैं, तो मुकाबला congress और भारतीय जनता पार्टी के बीच पूरी तरह से सिमट गया है।
हम्म।
इसमें त्रिभुवन निर्दलीय होकर जोर तो लगा रहे हैं लेकिन उस मुकाबले को प्रभावित नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म।
भाजपा और congress के बीच बहुत तीखी लड़ाई है और बहुत संघर्ष के तौर पर इस चुनाव को देखा जा रहा है। चूंकि केदारनाथ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आते रहते हैं, केदारनाथ क्षेत्र से उनका विशेष लगाव है, तो भाजपा पर एक मानसिक दबाव भी है कि अगर ये सीट हार गए तो एक तो वो नारा चलेगा कि अयोध्या के बाद बद्रीनाथ भी, बद्रीनाथ के बाद केदारनाथ भी हार गए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
धार जहां पूरे हिंदू बाहुल धार्मिक स्थल हैं, क्षेत्र हैं, वहां से अगर भाजपा हार रही है और अयोध्या, बद्रीनाथ और केदारनाथ से अगर हार जाती है तो ये एक बड़ा दिक्कत वाली बात भाजपा संगठन के लिए हो सकती है। तो इसीलिए एक मानसिक दबाव भारतीय जनता पार्टी के ऊपर है, सरकार के ऊपर है कि ये सीट हर हालत में जीतनी है, चूंकि नरेंद्र मोदी का विशेष लगाव केदारनाथ क्षेत्र से है।
ठीक है,
जी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अजीत आपका तमाम जानकारियों के लिए। आगे बढ़ेंगे जहां केदारनाथ के उपचुनाव को देखते हुए वार पलटवार का दौर शुरू हो चुका है। congress के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने बीजेपी पर कई आरोप लगाए, जिसका पलटवार करते हुए बद्री केदार समिति के अध्यक्ष अजेंद्र अजय ने गणेश गोदियाल की मानसिक स्थिति पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि जिस तरह से गणेश गोदियाल लगातार चुनाव हार रहे हैं और congress ने उन्हें अध्यक्ष पद से भी वंचित कर दिया है, उससे लगता है कि उनकी मानसिक स्थिति सही नहीं है और इसी कारण इस तरह के बयान देकर वो congress में अपनी छवि बनाना चाहते हैं।
देखिए, मैं गणेश गोदियाल जी के आरोपों का जवाब देने से पहले कुछ उनके बारे में चर्चा करना चाहूँगा कि मैं गणेश गोदियाल जी का काफ़ी सम्मान करता हूं और उन्हें काफ़ी गंभीर और विवेकशील राजनीतिज्ञ समझता था, लेकिन पिछले कुछ समय से देख रहे होंगे आप भी कि वो उलझुल बयानबाजी कर रहे हैं, दुष्प्रचार, झूठ बोलना, झूठे आरोप लगाना, इस प्रकार की वो राजनीति कर रहे हैं। तो कई बार ऐसा लगता है कि जैसे खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली स्थिति उनकी दिख रही है। तो उसके पीछे मुझे जो लगता है कि शायद ये कारण होगा कि वो लगातार विधानसभा के चुनाव हारते रहे, लोकसभा के चुनाव भी वो हारे हैं, congress ने उनको प्रदेश अध्यक्ष के पद से भी पदच्युत किया। तो मुझे लगता है कि वो इन सब कारणों से कुछ मानसिक रूप से परेशान है।